हाई गाईज, welcome back to my channel, मैं होग सुगा मौन, बिले चानल पर फिरसे एक बड़ा रुका स्वागत है, तो आप लोगों ही रिक्रेस्स पे, आज मैं आप लोगों को एक साथ शेयर कर रहे हूं, कि आप after delivery अपना weight loss, weight loss नहीं, सिर्फ पेट की बात आज मैं करूँगी, कि आप अपना overall weight loss कम कैसे करें, जब आपकी delivery हो जाती है, तो overall body का fat कम हो ही जाता है, लेकिन सबसी जिद्धी fat होता है हमारे weight loss का जिसको मैंने भी झीला है, और वो नहीं जाता है, तो आज मैं आपने लोगों साथ 3 चानल जीजे ऐसे share कि जब मेरे delivery हो गए थी, उसके 9 महीने तक लोग यह सोचते है कि मेरे delivery भी हो है, यानि इतना जादा पेट मेरा निकला हुआ था, और overall body में fat था, लेकिन पेट इतना जादा निकला हुआ था, कि delivery नहीं हो थी, और मैं ऐसे door-door से बताऊंगे कि यह चीज मत करिएगा, मैंने चड़ी गाने उतनी जादा quantity में, दूसरा जो चड़ गया है, वो में बहुत इजी बेवोट रेगा, तो पहले मैं आपको बताऊंगे कि आपको क्या नहीं करना है, देखिए, first of all, आप यह कोशिश करिए कि जब आप pregnant हो, यानि जब आपका पेट कापी heavy हो, आप पूरे इ नीचे डाल दोगी, वो पर्टिकुलर उसी के लिए होती है, और मतलब कापी ऊपर तक होती हो, यहां तक आप पहनोगे, और जिनके आदत नहीं होती है, विदाओ पैंटी रहने की, तो वो पहनते हुए है, जैसे नौ मैने मैंने पूरी पहनी ही है, लेकिन कुछ गल्दिय तो वो भी मैं नीचे डाल दोगी, रिस्क्रेप्शन बोक्स में, तो एक डिलीवरी वाली आपको, मतलब प्रेगेंसी वाली आपको पैंटी या फिर बैट लगानी लगानी है, उसे जो आपका नीचे का पेठ है, अब्डॉमनल अरिया है, वो नहीं नितलेगा, पस चीज उसके बाद आपको क्या करना है, कि आफ्टर डिलीवरी आपको क्या करना है, जब आपका बच्चा हो जाए, वो चाहे नॉर्मल हो, चाहे सी सक्षन हो, मैं दोनों की बात करहे हूं, चाहे नॉर्मल हो, चाहे सी सक्षन हो, आपको पानी नहीं पीना है, तीन गित तक तो एक दो करे कृको अगुर पानी को आपको आधा करके हम किया आधा करके पी एक गिल्हा सकता है दो कि आफ आपको काता बीस करा निन मिजा पीना है जबना करर निया पर चुंग कि आरेख़ें था कुपक कर्या है 11 मैं चुछा था पानी के कुमना है उस clients upfront तो आपकी नसू में पानी चला जाएगा जिसकी वज़े से पेट जो हमेरा बहुत था नौ महीने तक उसके बाद मेरी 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 नानी नानी ने मुझे एक कोटली बैदाई थी उसका भी वीडियो में ने शेयर किया होगा है तो आप जाक की चेक कर सेएगे लिंक में नीचे पानी पी लिया है उनके लिए इलाज है निस तरह से अपना वो जो निकला हुआ पैट या नशों नसों में पानी चला गया थी में जिस तरह से अंतर किया है उस पोले की थू हे तो उसका लिक भी नेचे इसर डिसक्रप्शन बाक्स में देख सकते हैं लेगिर फुस्ट 6 मेने तक आपको अजवाइन वाटर ही पीना है अजवाइन को बॉयल करके उसका पानी रखेंगे अजवाइन वाटर ही पीएंगे आपको 6 मन तक अजवाइन वाटर ही पीएंगे आपको 6 मन तक अजवाइन वाटर ही पीएंगे आपको 6 मन तक अजवाइन वाटर ही पीएंग पहनी है और मेडियम साइज लाज साइज आप अपने हिसाब से देख लीजेगा जिस सब का लिक में नीचे देखूगी अगर मिजे मिलेगा मैं सब्सक्राइब तो मैं नीचे दिस्क्रिप्शन बॉक्स में टाल गूगी ठीक है अब मैं आपको बता रही हूँ कि आपको पेट कम करने के लिए क्या करना ही करना है फस्ट अप आप अप्टर डिलीवरी जो है मॉर्णिंग में उठोगे और अब सुबह आपको क्या करना है मेधी एक मॉर्णिंग ब्रिक आप सरग लेते हो और लेना भी चाहिए तो आपको मेति को रात में गूझा है Юसे सुबय को चलम होका है कि तो फरम पानी, आपको पीना है इससे भी आपका इस्टमक बहुत जलदी याएगा, और आपको ना बाक मैं मैं घ्रिंक म हम आपको ऑजयेए उन घ्रिंक सारक давно से अ Спास करें गूप यो 않아요 कि एक मेथी बॉटर वाला जो है भुषा आपको करना है इससे क्या होगा आपके बॉड़ी में गर्मी रहेगी और आप चोपने बेड़ी को मिल्क बिला रहे हो वह भी आपके उसमें भी ठंटा नहीं रहेगा तो बेबी आपको आपको वह बॉटेबल रहेगा तो यह चीज मिला के पीना है तो यह आपका morning drink हो गया है और पायस की दिक्कत वाले प्लीज अगरा को skip कर दें वो normal methi water ले उसके बाद दूसरी चीज जिनको भी normal delivery हुआ है वो पेट के massage करेंगे ही करेंगे अगर इस बाद आपको पता है जितना आपका breast का साइस हो आपको उतनी ही साइस का जैसे की माली जापको 32 है तो आपको 32 साइस की बैट लगाना है तो यह measurement धिहान रखेगा अगर इस measurement आपने माली जापकी 34 breast है और आपने 36 लगा ले तो पेट अंदर नहीं जाएगा वो सिफ दिखाने के लिए आप बैट लगाओगे तो कोशिश करके first of all जितना 32 है तो आप 32 के बैट लगाओगे फिर दीर दीर 30 पे और एक बैट मैं आपको अभी सज़स करूँगे नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देदू भी बैट लगाएगा और जैसे कि माल लीजे अगर आप बैट लगाना नहीं प्रिफर करते हों कुछ लोग बैट लगाना नहीं प्रिफर करते हैं और यह कोशिश करिए अगर आप यह नहीं कर सकते हो तो आप देखते होगे कि एक पॉयल आती है प्लास्टिक राप जिसमें पूट राप किया रहता है अप उसको सुबे टाइट करके अपने पेट पे बांद लो और पूरे दिन बांदे रहा हो और उसके नीचे आपको क्या करना है जो मैंने आ प्लास्टिक राप बांदो या फिर पेल्ट बांदो वो क्या करेगा वहां पे खुब हीट करेगा और आपका जो है पसीना निकलेगा और ताट बर्ण होंगा इस तरह से जो जिद्धी फैट है वो गहां से निकलेगा तो दूसरी चीज़ आपको यह ध्याना की है मॉर्ण प्लास के बांते थे जिसने की पेट अंडर है लेकिन हमारे पास यह सुविधाये हैं कि हम यह चीज़े कर सकें तो दूसरी चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि आपको खाने का थोड़ा सा देखना है मैंने देखे ब्रेट स्पीटिंग मदरवालों का डाइट प्लान शेयर यह चीज़ आपको अपने वहerry चाहिण करती है तो आपको आठ वजे तक आप अपना दिनर ने फिंछ करना है तो यह चीज़ भी धरंन भ्यंग्ने तक आपको टिनर itu sawn lawn फोटिंग सब्सके में तीन उठील चाज करना है और उससे बाधा को थगतेषा अर चा़ल थीज़ आपको breastfeeding करवानी ही करवानी है breastfeeding से क्या है आपकी extra calorie निकलती है आपका पीट अंगर जाता है तो मैं आप बॉटल हटा दीजे कोशिश करिए अगर आपको बॉटल लगानी है आप बर्के हो तो पूरे दिन आप फीट करवाईए दिन में एक बॉटल लगाईए ताकि बॉटल की जो आदत है वो बॉटल को चूटेने और बॉटल भी करें तो चौथी चीज आपको breastfeed करवाना ही करवाना है पाँच्वी चीज आपको क्या करनी है आपको दो protein एक साथ नहीं लेना है अगर आप non-mecatarier हों और आप fish और दाल एक साथ खा रहे हो तो मत करो ऐसा ऐसा करने से क्या होगा कि आपकी body उसे digest नहीं कर पाएगी और digest नहीं करेगी तो वो जाकर उसे fat में convert कर देगी आपकी body में चर्बी जमा लेगी तो कोशिश करके अगर आप दाल खा रहे हो तो दाल के साथ चावल लो अगर आप fish और खा रहे हो तो उसके साथ या यह मत करो कि आप दाल भी ले रहे हो अड़ा भी ले रहे हो मतलब एक टाइम पे एक ही protein आपको लेना है तो यह चीज़ भी रहा लगो और पेट की हो सके तो मसाज करो जो लोग मतलब कि अज्यों सीजेरियन भी है वो भी धीरे-धीरे से आप्टर 6 मत आप धीरे-धीरे मसाज करना स्टार्ट करो और हाँ एक चीज़ सबसे इंपोर्टेंट की आपका बच्छा चोटा है और आप वो भी चाहता है की लोग भूमें तो उसे आपको कोशेश करके मॉर्निंग में आना गंटा वॉक उसे भी करवाओ और इंदिंग में उसके साथ भी आप वॉक होरो तो एक घंटे की वॉक लेना स्टार्ट करो धीरे-धीरे तो इससे क्या है कि आपके पेट के पास की जितनी चल भी है बहुत तेजी से पिगलना स्टार्ट होगी ये सक च अज तक मैं उसे रिड्यूज ही कर रही हूं और पेट का फैट ही मेरा अब चला ही गया है तो इस तरह से सारी चीज़े आपको करनी है बहुत एफेक्टिव है जो मैंने अपको बताया और जो फर्स मैंने आपको बताया कि क्या चीज नहीं करनी है आपको ये चीज भी ध्य रखें तो ये कुछ लाइक के एक्सपीरियंस हैं जो मैं अपने एक्स बेडि में ट्राही करूंगी कि मेरे जो मैंने फर्स बेडि में जहिला है वो नहाइ जेला है जो नाय सेकंड बेडि में उतना पैट ना चड़े और ये वीडियो गर आपको हेल्प लगा हो तो इस वी स्क्राइब कर दिये तुंग ती हुआ जली एग ने ने वीडियो किसा तब तकी ये बागाई